हेलो फ्रेंड्स, मैं निशांत चौधरी आप सभी का अपने और आप सभी के चैनल द Science_comrade में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अपने रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू आप सभी के कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराता हूं। आज उसी सीरीज यानी comrade बैच में मैं आपके लिए लाया हूं स्टोइकियोमेट्री। तो स्टोइकियोमेट्री में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले मैं आपसे बात करूं तो आज मैं आपको फील दूंगा रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू कि limiting reagent होता क्या है बच्चों, और उसके बाद मैं बताऊंगा आपको कि एक्सेस रिएजेंट होता क्या है, और रिएक्शन जो भी केमिकल रिएक्शन है वो क्या है, और केमिकल रिएक्शन को कैसे स्पेसिफाइड करें हम, कैसे किसी भी चीज़ के मोल्स निकालें, कैसे उसकी कंडीशन को निकालें। तो आज के लेक्चर में मैं आपके, मुझे नहीं लगता स्टोइकियोमेट्री से रिलेटिव कोई भी चीज़ बचेगी। तो बच्चों सबसे पहले मैं आपको थोड़ी देर बता दूं कि मेरे वीडियो को कैसे कैसे टैकल करना है। तो सबसे पहले मैं मुझ-, आप सभी को क्या करना है, मेरा लेक्चर प्रॉपरली देखने हैं, उसके नोट्स प्रॉपरली बनाने हैं। देन आपको क्या कर रहा है, करना है बच्चों, जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, वो आईआईटी हो, नीट हो, स्टेट Boards हो और cuet हो, कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको मेरे वीडियो को देखने के तुरंत बाद आपको एक दिन के अंदर इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं। अगर आपको बेनिफिट मिलता है मेरी वीडियो को देखने के बाद वो क्वेश्चन टैकल हो रहे हैं तो आप क्या है मेरी वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर आपको फ़ायदा ही नहीं हो रहा है बच्चों, अगर वो वीडियो वर्थ इट ही नहीं है, अगर मेरी वीडियो वर्थ इट ही नहीं है, तो आप क्या है आगे चैनल को ना देखें। तो मैं आपका निशांत चौधरी आपके लिए अब मैं हेडिंग और हेडिंग लाता हूं स्टोइकियोमेट्री। क्या स्टोइकियोमेट्री। और आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है बच्चों limiting reagent और एक्सेस रिएजेंट। तो क्या होने वाला है बच्चों हमारा topic, limiting reagent, excess reagent. तो मैं एक एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि limiting reagent क्या होता है, एक्सेस रिएजेंट क्या होता है। बच्चों आज मैं आपसे चाय बनवाऊंगा। कहने का मतलब है जो भी भैया या बहन है वीडियो देख रहे हैं उनको मैं कहूं कि आपके घर में आप अकेले हो, आपके मम्मी पापा है नहीं, ना भाई बहन है, आपके गेस्ट आपके घर में आ जाते हैं। तो मुझे बताइए आपको आपकी मजबूरी बन गई आपको चाय बनाना, क्योंकि घर में कोई है नहीं और गेस्ट को चाय भी सर्व करनी है। तो मुझे बताइए आप सभी भैया या बहनों से मैं बोलूं तो आप में से 95 टू 98% भैया या बहन ऐसे होंगे जिनको चाय बनानी आती होगी, क्योंकि हम मिडिल क्लास फैमिली से हैं। जो अमीर फैमिली से होंगे थोड़े, हो सकता है उनको ना आए, लेकिन अगर आपको नहीं आती है तो मैं आपको चाय बनाना सिखा देता हूँ, आ जाओ। तो सबसे पहले क्या है मुझे बताइए, आपको चाय बनानी है तो चाय के लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट चाहिए, तो आप सभी को पता है हमें क्या है, एक कंटेनर चाहिए, उसमें क्या-क्या चाहिए हमें, पानी चाहिए भैया, भैया और बहनों पानी चाहिए। दूसरे नंबर पर हमें क्या चाहिए, चाय की पत्ती चाहिए, चाय पत्ती चाहिए। और क्या चाहिए बच्चों, दूध चाहिए। और क्या चाहिए, चीनी चाहिए। तो ये चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं अगर हमें चाय बनानी है तो। अब मुझे बताइए, आपने चाय बनाई तो सबसे पहले क्या किया, मुझे बताइए, बर्नर को ऑन किया, फ्लेम जलाई, गैस है ये, बर्नर को आपने ऑन कर दिया। जैसे ही आपने बर्नर को ऑन किया, अब मैंने क्या किया मुझे बताइए, जैसे ही आपने बर्नर को ऑन किया, इसमें क्या किया, पानी को मिक्स कर दिया, पानी। अब पानी क्या है, बॉयल हो रहा है, हो रहा है। जैसे ही पानी थोड़ा सा बॉयल दिखता है, तुरंत क्या कर दी, चाय पत्ती डाल दी। जैसे ही चाय पत्ती डाली, तुरंत उसके बाद आपने क्या किया, दूध या चीनी, जो भी रिक्वायरमेंट है, चीनी डाल दी, दूध डाल दिया। अब मैं आपसे कहता हूं कि आप चीनी डालना भूल गए और आपने चाय पूरी बना दी। कहने का मतलब है आपने ये जो चीनी है, चीनी है, इसको नहीं डाला, चीनी डालना भूल गए, नहीं डाली। जब आप चीनी डालना भूल गए, अब आ-, क्या है, आपने क्या है, चाय को बनने रखा, रखा, बॉयल होने दिया, होने दिया। अब क्या है, आपको लगा पाँच से दस मिनट बाद हमारी चाय बन चुकी है, आप गलती से चीनी डालना भूल गए। अब मैंने, आपने क्या किया, जो भी आपके गेस्ट है उनके सामने चाय को सर्व कर दिया। जैसे ही आपने चाय को सर्व किया, गेस्ट ने पहला स्वीप लिया, उनको क्या दिखा, उनको क्या है, चाय फीकी नजर आई। कहने का मतलब है उनको टेस्ट ही नहीं आया चाय में, किसका, चीनी का। मुझे बताओ वो पूरी चाय को किससे डिफाइन कर रहे हो, वो तुरंत क्या बोलेंगे आपसे, आपसे वो बोलेंगे आपके गेस्ट, इसमें इस ये चाय मीठी नहीं है, तुरंत आप समझ जाओगे चीनी नहीं है। मुझे बताओ पूरी चाय को क्या डिफाइन कर रहा है, आपकी चाय क्या है बच्चों, प्रोडक्ट है, बिल्कुल। आपकी जो चीनी है वो क्या है बच्चों, रिएक्टेंट है, बिल्कुल। तो मुझे बताओ अगर मैं चीनी डालना भूल गया हूं तो पूरी चाय को, प्रोडक्ट को कौन डिफाइन कर रहा है, चीनी। मुझे बताओ गेस्ट ने पानी की क्यों नहीं बोली, चाय पत्ती की क्यों नहीं बोली, दूध की क्यों नहीं बोली, क्योंकि वो सब उसमें परफेक्ट अमाउंट में है। कहने का मतलब है अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो मुझे नहीं लग रहा आपको दिक्कत हो रही होगी, मैं क्रिस्टल क्लियर कर चुका हूं कॉन्सेप्ट। एक कंडीशन इंडिकेट कर दी चीनी, तो चीनी से स्पेसिफाइड कर दिया आपके, आपके गेस्ट ने क्या स्पेसिफाइड कर दिया कि इसमें चीनी कम है। कहने का मतलब है पूरी चाय को डिफाइन कर दिया एक चीनी से। एक और एग्जाम्पल ऐसा ही, और इसको कॉन्सेप्ट को खत्म कर दूंगा। अब आओ दूसरा एग्जाम्पल, मैंने क्या किया, सपोज करो मुझे क्या है, मुझे एक कप चीनी, एक कप चाय बनानी है, एक कप चाय, वही एग्जाम्पल है, एक कप चाय टी बनानी है। मुझे बताओ एक कप चाय बनाने के लिए दो स्पून चीनी की, दो स्पून चीनी, एक स्पून चाय पत्ती लगती है। एक कप चाय बनाने के लिए दो स्पून चीनी और एक स्पून चाय पत्ती लगती है और एक कप मिल्क। अगर मैं आपसे कहूं आपको दो कप, दो कप चाय बनानी है तो आप क्या कहोगे? दो कप चाय बनानी है, आप कहोगे गुरुजी हमें क्या करना है, अगर दो कप चाय बनानी है तो दो कप मिल्क प्लस चार स्पून चीनी, स्पून चीनी प्लस दो स्पून चाय पत्ती डालनी है। अब मुझे बताओ जब दो कप चाय के लिए दो कप चाय बनानी है तो दो कप मिल्क, चार स्पून चीनी और दो स्पून चाय पत्ती, जबकि एक के लिए मुझे बताओ एक कप का जो अमाउंट था मैंने क्या कर दिया, दो कप चाय के लिए दुगना कर दिया सब कुछ। मुझे बताओ एक कप मिल्क था, दो कर दिया, दो स्पून चीनी थी चार कर दी, एक स्पून चाय पत्ती थी दो स्पून कर दी। मुझे बताओ एक की जगह दो, अगर मुझे बताओ यहां पर मैं कह देता हूं आपसे एक दो स्पून चीनी चार स्पून की जगह मैंने दो स्पून चीनी डाली, तो मैं इसको कहूंगा इसकी वजह से जो चाय है वो दो कप चाय तो बनी होगी, लेकिन ये कैसी होगी, फीकी। और फीकी की वजह से क्या है, जो हमारे गेस्ट हैं इंडिकेट कर रहे होंगे कि ये चाय फीकी है, तो यही इसी को कहते हैं limiting reagent. कहने का मतलब है जो क्या है पूरी चाय को डिफाइन कर दे। उन्होंने ये तो कही नहीं कि इसमें चाय पत्ती नहीं है कि दूध नहीं है। क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा बच्चों कॉन्सेप्ट। थोड़ा सा समराइज कर देता हूं मैं किस ओर इंडिकेशन कर रहा था। तो दोबारा आ जाइए इसी एग्जाम्पल पर बच्चों, आ जाओ, मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत होगी आपको, मैं क्रिस्टल क्लियर कर चुका हूं। कहने का मतलब है limiting reagent क्या है ये मैं आपको समझा चुका हूं। मैंने कहा, क्या कहा, एक कप मुझे चाय बनानी है तो मैं उसके लिए क्या करता हूं, एक कप दूध लेता हूं, दो स्पून चीनी के लेता हूं, दो स्पून चाय पत्ती लेता हूं, एक कप चीनी चाय मेरी तैयार हो जाती है। अब मैंने कहा, क्या कहा, एक नहीं दो गेस्ट आ गए, अब दो कप चाय बनानी है। मैंने क्या किया, दो कप दूध ले लिया, दो कप चीनी, दो, दो स्पून चीनी ले ली, और मैंने क्या किया, दो स्पून, दो की जगह चार स्पून किसके ले लिए, चाय पत्ती के ले लिए। अब मुझे बताइए मुझे लेने कितने थे स्पून, चार। तो यहां से स्टीरियोमेट्री गड़बड़ाने लग गई। तो मुझे बताए यहां से कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हुआ बच्चों? बिल्कुल हुआ होगा आपका। जैसे मैं कह दूं आपसे कि कोई भी रिएक्शन है, कोई भी कंडीशन, सीधी सी बात है। फिर से एक example, one cup sugar, one, one cup milk, one spoon sugar, एक कप चाय बनाता है, वन कप ऑफ टी। तो मुझे बताओ एक्चुअल में तो स्टीरियोमेट्री क्या कहना चाहती है। अब मैं कह रहा हूं ये मेरी कंडीशन है किसी भी रिएक्शन, ये केमिकल रिएक्शन है, एक कप मिल्क, एक स्पून शुगर, एक कप ऑफ टी। लेकिन अब मैंने कह दी हमें दो कप ऑफ टी बनाने, टू कप ऑफ टी कैसे बनाऊंगा बच्चों? तो आपके दिमाग में तुरंत आएगा एक कप मिल्क कितने, एक कप टी के लिए तो दो कप मिल्क लेना पड़ेगा। बिल्कुल समझ रहे हो बच्चों। एक स्पून शुगर, तो मुझे बताओ दो स्पून शुगर लेनी पड़ेगी। तो मुझे बताओ जब ये लोगे आप तो आपकी परफेक्ट बनेगी चाय, दो कप ऑफ टी। तो आप कहोगे बिल्कुल गुरुजी आपने अगर दो कप ऑफ टी बनाने हैं तो यही लेनी पड़ेगी। लेकिन मुझे बताओ अगर मैं क्या कर दूं, इसको दो की जगह एक कर दूं बच्चों, तो मुझे बताओ जो भी अतिथि को चाय तो दो कप ही बनेगी, लेकिन इसमें क्या होगा, ये चाय फीकी होगी, और ये चाय फीकी है इसका मतलब है जो शुगर है वो दो कप तो बनी, लेकिन उसमें क्या दिक्कत हो गई, जो चाय है वो परफेक्ट नहीं बनी, वो इम्परफेक्ट रही। क्यों? क्योंकि इसमें क्या है, जो शुगर है उसका अमाउंट कम है, ये क्या हो गया, पहले ही खत्म हो गई, जो चीनी है पहले ही खत्म हो गई बच्चों। तो मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत हुई होगी। इस एक एग्जाम्पल, रियल एग्जाम्पल से मैंने आपके कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कर चुका हूं, क्रिस्टल क्लियर बच्चों। अब मैं डिफाइन करता हूं कि limiting reagent क्या होता है, एक्सेस रिएजेंट क्या होता है। इस एग्जाम्पल के जरिए से मैं आपको समझाने में मुझे लगता है पूरा समर्थ हूं कि समर्थ हूं, समर्थ हूं बच्चों, असमर्थ नहीं हूं। जिसको भी नहीं आया वो डिफाइन से समझ जाएगा कि limiting reagent होता क्या है। तो अगर मैं कहूं the what is limiting reagent, तो बच्चों हेडिंग डालें what is limiting reagent. The reagent which is completely consumed during chemical reaction, the reagent, the reagent which is completely consumed during chemical reaction reaction. The reagent which is completely consumed during chemical reaction is called limiting reagent. बच्चों अब आ जाते हैं, अगर एक्सेस रिएजेंट की बात करूंगा तो मुझे बताओ एक्सेस का मतलब बचा रह जाना, तो जो दूसरी वाली जो कंडीशन थी वो एक्सेस है। The reagent which is excess in amount, the reagent which is not consumed completely. Crystal clear बच्चों, what is limiting reagent and what is excess reagent, crystal clear हो गया होगा। अगर हमें चाय बनानी है एक कप, एक कप के लिए इतनी रिक्वायरमेंट है तो दो के लिए कितनी स्टियोमेट्री हो जाएगी, दो गुना। लेकिन अगर क्या है किसी चीज को मैंने दो गुना नहीं किया तो उसमें वो जो चाय है उसमें वही दिखेगा, वही इम्परफेक्ट दिखेगी कि उसकी कमी क्या है। तो उसी से इंडिकेट करना है कि क्या चीज limiting reagent है, वही डिसाइड कर रही है चाय को। जो हमारे गेस्ट हैं वो नहीं बोलेंगे कि जो रिक्वायरमेंट जो एक्सेस रिएजेंट है उसको, वो केवल और केवल टारगेट करेंगे limiting reagent को। बच्चों मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत हुई होगी, क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, अब न्यूमेरिकल की ओर चलेंगे, इसलिए थोड़ा सा बता दूं कि limiting reagent एक्चुअल में निकालते कैसे हैं, क्या कंडीशन है, क्या क्या स्पेसिफिकेशन होगा। तो limiting reagent निकालने के लिए बच्चों मैं आपके लिए न्यूमेरिकल लाया हूं, उससे पहले कंडीशन स्पेसिफाइड करानी पड़ेगी कि स्टियोमेट्री क्या होता है, क्या कंडीशन है। तो थोड़ा सा मैं अब स्टियोमेट्री पे आता हूं कि स्टियोमेट्री को थोड़ा सा समझाते हैं कि है क्या। तो स्टियोमेट्रिक कोफिशिएंट होते क्या हैं बच्चों, तो स्टियोमेट्री को समझते हैं। मैंने कोई रिएक्शन लिख दी ए प्लस बी, यहां से सी प्रोडक्ट बनना है। अब मुझे बताइए, ये मैंने बोल दिया इसकी एक स्टियोमेट्री, इसकी एक एक बन रहा है। मैंने अगर बच्चों कह दिया ए प्लस बी मतलब टू ए टू बी, तो ये कितना बनेगा, टू बी या टू सी। तो मैंने क्या किया, अगर मैंने इसको डबल कर दिया तो इसका प्रोडक्ट भी डबल हो गया। भाई मैंने क्या किया, ए को डबल कर दिया, बी को डबल कर दिया, प्रोडक्ट डबल हो गया। जैसे फिर से मैं वही एग्जांपल लेता हूं चाय वाला। आप मुझे बताइए, एक स्पून मैंने शुगर ली, एक स्पून शुगर ली, एक कप मिल्क लिया, तो एक का एक स्पून शुगर और एक कप मिल्क से क्या बना, एक कप ऑफ टी। अब मुझे बताओ, अगर मुझे दो कप ऑफ टी बनाने हैं बच्चों तो मुझे क्या करना पड़ेगा? तो आपको दिमाग में डालने की जरूरत नहीं है, एक स्पून की जगह दो स्पून ऑफ शुगर ले लूं। उसी एग्जाम्पल को इसलिए ला रहा हूं आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाए। एक कप मिल्क की जगह दो कप मिल्क की जरूरत पड़ेगी, तो मुझे बताओ दो कप ऑफ टी बना लूंगा। अब मैं आपसे पूछता हूं बच्चों, पांच कप ऑफ टी पूछूं तो आप कहोगे एक स्पून शुगर की जगह पांच स्पून शुगर लो गुरुजी, एक कप मिल्क की जगह पांच मिल्क लो, पांच कप मिल्क, पांच कप टी बन जाएगी। तो मुझे नहीं लगता बच्चों कोई भी दिक्कत होगी। आपके दिमाग में स्टियोमेट्री भी डाल दी, कहने का मतलब है स्टियोमेट्री का भी कॉन्सेप्ट समझ में आया। जितने रिएजेंट होंगे उतने प्रोडक्ट बनेंगे। कहने का मतलब है रिएजेंट को अगर मात्रा को नहीं बढ़ाओगे प्रोडक्ट कैसे मिल जाएगा। अब मैं आपसे सिंपल पूछ लूं, मुझे बताओ अगर मैंने आपसे कह दिया चार कप टी बनानी है, एक कप दूध है, एक कप चीनी है, वो एक स्पून चीनी है, कैसे बना लोगे बच्चों? इसकी चार से इंटू करोगे तभी। कहने का मतलब है जब स्टियोमेट्री को मैं चार से इंटू करूंगा, चार कप टी लूंगा और चार, चार कप मिल्क लूंगा और चार कप स्पून, चार स्पून के शुगर की लूंगा, तभी बन सकती है। क्रिस्टल क्लियर बच्चों?